नमस्कार साथियों, श्री rahul gandhi ने सबसे सार्थक आह्वान इस देश के लिए किया कि देश में मुद्दों की राजनीति होनी चाहिए, राजनीति का मुद्दा नहीं। देश में राजनीति का धर्म होना चाहिए, धर्म की राजनीति नहीं। देश में एकीकरण की राजनीति होनी चाहिए, तुष्टीकरण की नहीं। देश में प्रेम की राजनीति होनी चाहिए, सद्भाव की राजनीति होनी चाहिए, नफरत और बंटवारे की नहीं। परंतु भारतीय जनता पार्टी ने इसमें भी उत्तर और दक्षिण के विभाजन का टूल किट जारी कर दिया। दोस्तों, इस देश के लोगों को rahul gandhi जी के आह्वान पर, Congress के आह्वान पर विचार करने का समय आ गया है। देश के मुद्दे क्या हैं? देश का मुद्दा है कि 100 रुपया पेट्रोल और 90 रुपया डीजल क्यों बिक रहा है। देश का मुद्दा है कि चीन आज भी डेप्सांग प्लेन, गोगरा और हॉट स्प्रिंग्स में घुसपैठ करके क्यों बैठा है और मोदी सरकार चुप क्यों है। देश का मुद्दा यह है कि आम जनमानस महंगाई की मार से त्रस्त क्यों है। देश का मुद्दा यह है कि पेट्रोल और डीजल पर 6.5 साल में टैक्स लगाकर मोदी सरकार ने 21.5 लाख करोड़ तो कमा लिए, पर मध्यम वर्ग और किसान को राहत क्यों नहीं। देश का मुद्दा यह है कि लाखों किसान दिल्ली की सीमाओं पर बैठे हैं, 250 से अधिक किसान वीर गति को प्राप्त हो गए, मर गए, परंतु दिल्ली की सरकार पसीजती क्यों नहीं। देश का मुद्दा यह है कि जीडीपी जो है वो नोज डाइव यानी औंधे मुंह क्यों गिर रही है और देश की अर्थव्यवस्था क्यों पिट रही है। देश का मुद्दा यह है कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में 14,000 पदों के लिए 1 करोड़ 30 लाख लोग रोजगार के लिए आवेदन क्यों करते हैं। बेरोजगारी इतनी गहरी क्यों है? नौजवान दर दर की ठोकरें क्यों खाते हैं? चपड़ासी के पद के लिए एमबीए और पीएचडी नौकरी की लाइन में क्यों खड़े हैं? ये देश का मुद्दा है। देश के सैनिक वीर गति को क्यों प्राप्त हो रहे हैं? ये देश का मुद्दा है। पर देश के देश के हुक्मरानों के लिए सही मुद्दे क्या हैं? 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड जब हिमाचल प्रदेश के चुनाव में देश के प्रधानमंत्री मुद्दा बनाएंगे तो क्या ये मुद्दा है या ये सही सुपरफिशियल बात है? जब देश के प्रधानमंत्री हमारे वीर गति को प्राप्त सैनिकों की चुनाव में फोटो लगाकर उनकी वीर गति के आधार पर वोट मांगेंगे तो क्या ये देश का मुद्दा हो सकता है? हम ये देश के ऊपर छोड़ते हैं। जब व्यापारियों के कार्यक्रम में मोदी जी ये कह देंगे कि सेना का साहस तो कुछ नहीं, व्यापारियों का साहस सेना से भी बड़ा है। जब देश के गृह मंत्री अमित शाह ये महात्मा गांधी को भी चतुर बनिया कह देंगे तो ये क्या सही मुद्दा है या देश का मुद्दा है? जब देश के प्रधानमंत्री 15-15 लाख का वादा कर देंगे और देश के गृह मंत्री उसे जुमला बता देंगे तो क्या ये सही मुद्दा है या गंभीर मुद्दा है? जब देश के प्रधानमंत्री देश के पूर्व प्रधानमंत्री को बाथरूम में झांक कर देखने जैसी ऐसी ऐसी बात करेंगे जिन्हें कहने में शर्म आता है। जब देश के प्रधानमंत्री विपक्ष के नेताओं को जर्सी गाय और हाइब्रिड बछड़ा बताएंगे, जब हर लिखने वाले, पढ़ने वाले लेखक, पत्रकार को देशद्रोही बताकर जेल में डाल देंगे, यह क्या ये सही मुद्दे नहीं? देश के मुद्दे हैं महंगाई, बेरोजगारी, औंधे मुंह गिरी जीडीपी, किसानों की शहादत, हमारे सैनिकों की वीरगति और चीन के द्वारा भारत की सरजमी पर कब्जा। ये आह्वान किया है rahul gandhi जी ने। ये है देश के मुद्दे। पर इन्हें सुनकर भी जब देश को मुद्दों पर वापसी पर लाते हैं, कोरोना से 1.5 लाख मर गए इस देश के लोग, क्या ये देश का मुद्दा नहीं है? पर देश के स्वास्थ्य मंत्री एक फर्जी दवाई बेचने के लिए पत्रकार वार्ता करते फिरते हैं। ये सही मुद्दे हैं। इसलिए इस देश में गंभीर मुद्दों को वापस लाने की जरूरत है। इसे भी उत्तर और दक्षिण में बांटकर इस देश का अपमान मत करिए, ये हमारा विनम्र निवेदन है। और इस देश को आह्वान भी है कि आइए दोबारा राजनीति में मुद्दों पर बात हो। संविधान पर अगर हमला होगा तो ये देश का मुद्दा है, अगर आपके अधिकार छीने जाएंगे तो ये देश का मुद्दा है और इन पर चर्चा अवश्य होगी।